Hello Friends, Welcome to Study Time Friends, आज हम लोग एक नया टोपिक की स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Direction यानि दीशा और या एक ऐसा टोपिक है जो कि हर एक्जाम्स में इस टोपिक से एक या दो नमबर के कोशन बनते ही बनते हैं ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं इस वीडियो को ठीक है? देखिए सबसे पहले मैं आप लोग को कुछ समझाना चाहता हूँ देखिए मान लीजिए यहाँ कोई ब्यक्ति ख़ड़ा है या कोई लड़का ख़ड़ा है ठीक है? उसका ये पॉर्षन क्या होगा? नीचे का होगा उसके ये पॉर्षन क्या होगा? पीछे साइड का पॉर्षन होगा ये कौँ साइड का हलाएगा? लेफ्ट साइड ये कौँ साइड है? फरवड यानि इसके ठीक आगे और ये क्या होगा? सीधा का साइड सीधा साइड एक नम सीधे साइड और ये जो होगा उपर का side होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए जब भी हम लोग direction बनाते हैं इसमें चार step को follow करना पड़ता है पहला step इस question में दिया रहेगा कि उपर की और बढ़ना है दूसरा step इसमें दिया रहेगा कि नीचे की और बढ़ना है और तीसरा step जिसमें बोलेगा कि दाई side घुमना है राइट side घुमना है तो ये हमारा हो जाएगा राइट side और चौथा स्टेप में बोलेगा कि हमें लेफ्ट साइड घुमना है यानि इस साइड घुमना है ठीक है यानि इसी चारोर साइड से मिल करके हमारा पूरा डाइरेक्शन बना है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं दखिए अब कैसे मालूम चलेगा कि कौन उत्तर है कौन दच है ठीक है तो सबसे पहले हम लोग पूरा पच्छिम उत्तर दच्छिन को समझते हैं क्योंकि बहुत सारे स्टुएंट है जिनको उत्तर दच्छिन और पूरा पच्छिम समझने में थोड़ा सा परसानी होता है ठीक है तो चलिए पहले इसको समझते हैं देखिए माली जी हम पता नहीं कि किधर पूरब है किधर पच्छिम है किधर उतर है किधर जाचिन है ठीक है तो आपको सीम्पल सा क्या करना है एक सन बना लेना है आपको हमेशा यह काम नहीं करना है बस आपको पहली बार समझने के लिए इतना करना होगा ठीक है सन बना लेना है और सन बनाने के यहां पर एक डाइग्राम बना लेना है ठीक है अब आप सबको पता होगा कि सुरज जो है हमेशा पूरव से ही उगता है यानि उदाय होता है यानि इस्ट से ही उगता है और इस्ट को हम लोग इस से डीनोट करेंगे ठीक है अब एक काम करिए आप सुरज की तरफ मुह करके खड़े हो जाएए तो जब भी आप सुरज की तरह मुह करके खड़े होंगे तो आपका पीठ पच्छिएम की मतीस साइग जायका वेस्ट में जायईगा और आपका दाहिना राइट यह साउथ की में हमेशा जायेगा और आपके जो बाया हाथ है की हमेशा नौर्थ की दिशा में जाएगा ठीक है यदि आप सुर्ज की और मुह करके खड़े होंगे तो आपका जो फेस है वो हमेशा पूरफ साइड जाएगा आपका पीठ जो है हमेशा पच्छिम की और जाएगा आपका दाहया हाथ हमेशा south की और जाएगा और आपका बाया हाथ यानि left side हमेशा उत्तर की और जाएगा एक बार आप इसको try कर सकते हैं जब सुरज निकलता है तो एक बार try कर लीजिएगा ठीक है चलिए देखिए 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 डाइडेक्सन जो है इसके तीन टाइपस होते हैं ठीक है पहला टाइपस में हम लोग को ये check करना होता है कि वह किस दिशा में देख रहा है और वह मतलब currently में वह किस दिशा में अभी देख रहा है या किस दिशा में अभी जा रहा है ठीक सेकेंड टाइप में क्या चे करना होता है कि इसमें बोलता है कि प्रारंभीक जहां से चलना है श्टार्ट किया था वहां से अब किस दिशा में जा रहा है या किस दिशा में देख रहा है ठीक है और तिसरा टाइप जो है इसमें ये चेकरना होता है कि प्रारंभीक बिंदू से यानि जहां से चलना स्टार्ट किया था वहां से जहां पर पहुंच गया वहां से वहां के बीच की दूरी किया है मने कितना दूरी तक वो चल गया तो यही चीज हमें ग्याद कारना होता है और इन ही तीनों टाइप्स पर हमारा डाइरेक्शन टॉपिक बनता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा टाइप नंबर वन ठीक है और इसके कोश्चन को बलाने से पहले मैं आ देखिए जैसे आप लोग को तो पता चली गया कि यह जो है वेस्ट होता है यह हमारा इस्ट होता है यह हमारा नौर्थ होता है यह हमारा साउथ होता है ठीक है अब देखिए क्या करना है इसके बाद यहां पर हमारा चार बॉक्स बनेगा एक दो तीन और चार ठीक है तो बन गया ठीक है अब देखिए हमें ये तो पता है कि ये इस्ट है ये वेस्ट है ये साउथ है और ये नौर्थ है ठीक है लेकिन अब हमें ये पता करना है कि ये कौन सा धिसा होगा फिर ये कौन सा धिसा होगा ये कौन सा धिसा होगा और यह कौन सा दिशा होगा क्योंकि सिधा सिधा तो हमें पता चल गया तो क्या करना है देखिए यहां पर चार बॉक्स बन गया अब देखिए यह जो बॉक्स बना है यह किस किस से किस के बीच में है तो इधर से साउथ के बीच में है और इधर से वेस्ट के बीच में है यानि य यह हमारा दीशा जो है यह हमारा दीशा साउथ वेस्ट हो गया अब यह एधर से साउध और इधर से इस्ट यानी साउथ इस्ट हो गया यह वला यह हमारा साउथ इस्ट हो गया अब यह भर्ये यह वला तो इधर से और इधर से जाएगा ठिक है यानी इधर से नोर्थ और इधर से इस्ट यानी यह एरिया हमारा नोर्थ इस्ट का हो गया ठिक है अब यह वला भर्ये तो इधर से हमारा नौर्थ और इधर से वेस्ट यानि ये एरिया हमारा नौर्थ वेस्ट का हो गया ठीक है आई होप कि आप लोग को ये बात समझ में आ गए ठीक है चलिए अब आगे बढ़ते हैं देखिए बोल रहा है कि देखिए यहाँ पर दाएं बाएं भी लिखा है देखिए दाएं मूर्ता है तो दाएं बाएं वाला एक बार समाझ लेते हैं देखिए जैसे ये हमारा डाइगराम हो गया एक सेकंड माली जी एक घड़ी है ठीक है एक घड़ी है ठीक है यह आपका घड़ी हो गया ठीक है इसमें कुछ टाइम लगा देते हैं यहाँ पर माली यह तीन बज रहा है यहाँ पर 12 बज रहा है यहाँ पर 6 बज रहा है और यहाँ पर 9 बज रहा है ठीक है अब देखिए यहाँ पर हमारा सुई की बिंदू है ठीक है अब देखिए जब भी बोलेगा कि बाएं दिशा में घूमो या दाएं दिशा में घूमो तो क्या करेंगे देखिए दाएं दाएं दिशा हमेशा क्लोक वाइज होता है क्लोक वाइज कहने का मतलग कि घड़ी की दिशा में घूमेगा जैसे देखिए जैसे यहाँ पे 12 है तो 12 के बाद मालिजे कोई सुई यहाँ पे 12 है ठीक है तो 12 के बाद अब किस दीशा में जाएगा तो 12 से 3 की ओर बढ़ेगा यानि यह हमारा क्लोकवाइज हो गया और क्लोकवाइज बोले या दाएं बोले दोनों बात एक ही है ठीक है और 3 से फिर कहा जाएगा 6 की ओर बढ़ेगा 6 से 9 की ओर बढ़ेगा और 9 से 12 की ओर बढ़ेगा यही हमारा clockwise होता है clockwise या दाए ओर ठीक है दोनों एक ही बात होता है अब माली जी यह उपुछ दिया कि बाएं ओर बाएं बाएं का मतलब होता है anti-clockwise अब बीपिरित दिशा कैसे होगा जैसे माली यह 3 बज़ रहा है तो 3 से फिर 6 नहीं जाएगा 3 से अब 12 में जाएगा anti-clockwise इसी को बलते हैं उल्टे दिशा में फिर 12 से 9 में जाएगा फिर 9 से 6 में जाएगा और 6 से 3 में जाएगा इसी को हम लोग बोलेंगे anti-clockwise और यह जो हमारा यह clockwise है यह बोला इसको बोलेंगे clockwise ठीक है I hope कि आप लोग को इतना बात समाज में आ गया है चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए जैसे यह पहला कोशन मनाते हैं यह हमारा डाइगराम हो गया इधर होता है East इधर होता है West इधर होता है South और इधर होता है North ठीक है अब कोशन को ध्यान से पढ़िए और उसको बनाने की कोशिस कीजिए ठीक है देखिए कोशन में बोल रहा है कि एक ब्यक्ति पूरा प्योर बढ़ता है कोई भी ब्यक्ति कभी भी बढ़ेगा तो इस बिंदू से ही बढ़ेगा यह जो हमारा बीचोरा बिंदू है यहीं से आगे बढ़ेगा तो बोल रहा है कि एक ब्यक्ति पूरब क्योर बढ़ता है तो पूरब की धर है यह धर पूरब क्योर बढ़ता है ठीक है तो हम पूरब क पूर बढ़ता है पूराप की वर बढ़ने के बाद फिर वह बाय मुड़ता है और माली जी यहां पर कोई चीज पहुच गया तो यहां से बाय किधर होगा बाय का मतलब होता है माली जी यहां आगया अगर यही से सिधा आता तो नौर्थ में आ जाता ठीक है तो यहां से अब दाय मुड़ेगा तो किधर जाएगा तो दाय मुड़ेगा तो फिर इधर जाएगा ठीक है इधर जाएगा ठीक है क्योंकि यहां पर आने के बाद कलोक वाई जैसे जाते है ना तो यह दाहिन यहां पर आ गया अंत में और अंत में दूसरा दाहिना मूर जाता है अब यहां तक पहुच गया अब यहां से फिर किधर दाहिना जाएगा यहां सीधा ऐसे जाएगा अब नीचे थोड़ी आएगा क्योंकि क्लोक वाइज घुमेगा ना दाहिने का मतलब होता ह clockwise तो यहां तक आ गया बोल रहा है कि वो किस दिशा का सामना कर रहा है मानिजी यहां पे रुख गया अगर नहीं रुखता अगर ऐसी आगे बढ़ते रहता तो किस दिशा में जाता देखिए यह south की दिशा में जाता ठीक है यानि south की दिशा में जाता ठीक है इस तरह से इस question का हमारा right answer हो जाएगा option number c ठीक है चलिए आगला question देखते है हमारा आगला question है कि नवीन जो है पच्छिम की और आगे बढ़ता है देखिए इसमें भी पहले diagram बना लेते हैं diagram बना लेते हैं ये हो गया east ये हो गया west ये हो गया south और ये हो गया north ठीक है बोल रहा है कि नवीन जो है पच्छिम की और आगे बढ़ता है तो पच्छिम कहां है कोई भी चीज यहां से चलना इस्टार्ट करता है पच्छिम चलेगा तो इधर चलेगा माली जीए दिया नहीं कि कितना चलता है तो माली जीए हम इतना चला देते हैं इतना चल गया कुछ दूरी तय करने के बाद वह बाय मुडता है अब माली जीए इस दिशा में है बाय मुडना होगा तो किधर जाएगा उपर में जाएगा क्योंकि यह होता है हमारा clockwise और यह होता है एंटी-clockwise यह एंटी-clockwise ठीक है तो एंटी-clockwise में जाएगा यानि उपर की ओर जाएगा ठीक है तो यह हमारा इतना चल गया ठीक है उपर की ओर चल गया यानि पुछ दूरी तेक में बाय मुड़ता है तो बाय मुड़ गया और फिर दा मुड़ता है यहां तक तो पहुच गया ठीक है अब यहां तक पहुचने के बाद क्या करेगा दाएं के मतलब क्या होता है अब इधर से इस साइड जाएगा इधर का मतलब माली जी यहां तक पहुच जाता माली जी यहां तक पहुच जाता तो इधर से फिर कैसे मुड़ता इ यह वेस्ट है तो वेस्ट में जा रहा है ठीक है यानि अप्शन नमबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा ठीक है चलिए अगला कोश्चन देखते हैं हमारा अगला कोश्चन है कि एक घोड़ा उतर की ओर है और दचिना वर्त में 90 डिग्री जाता है देखिए डिग्री वाला तो अभी आपको समझाया नहीं है चलिए डिग्री वाला आप समाझ देते हैं जैसे मान लीजिए यह हमारा घड़ी है यह हमारा घड़ी है ठीक है इसमें कुछ टाइम लगा देते हैं यह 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 और यह मान लीजिए यहां पर तीन बजा छे बजा फिर नौ बजा और यह 12 कोई भी सरकल या कोई भी घड़ी की सुई घड़ी की पूरा एक चकर लगाने में 360 डिग्री का कौन बनाती है अगर कोई भी घड़ी की सुई घड़ी का अगर एक चकर पूरा कर लेती है तो इसका मतलब कि 360 डिग्री का कौन उसने बना लिया तो कैसे मालूम चलगा देखि तो इसको 4 से हम लोग डिवाइड करते हैं क्योंकि आपको पता है कि जब भी घड़ी की सुई कोई भी सुई एक चकर पूरे घड़ी की लगा लेती है तो इसका मतलब 360 इरी का कौन मनाती है तो उसमें 4 से डिवाइड कर देखे हैं कि देखें चार बॉक्स है एक दू टीन और ये चार बॉक्स ठीक है तो चार से डिवाइड कर देते हैं चार नमा 36 और 0 है तो 0 इसका मतलब हमारा 90 आ गया यानि चारो कमान 90 होगा 90 यहां पर भी समकोन हो गया यानि यह भी 90 यहां भी समकोन हो गया इसका मतलब यह पूरा 90 यह पूरा 90 और यहां भी समकोन हो गया इसका मतलब यह 90 ठीक है इसको हम हटा लेते हैं ठीक है चलिए इसको हम यहां पर 90 लिख देते हैं यहां पर 90 यानि यहां से यहां तक 90 यहां से यहां तक 90 यानि पूरा 90 90 हो गया तभी न जोड़ के 9 अब देखिए यहां से यहां पर तो भी 90 हो गया और यहां से यहां पर पर पहुच गया तो भी 90 हो गया लेकिन अगर सीधासे पहुच गया तो यह हमारा 180 होता है और ऐसे सिधा सिधा पहुंच गया तो यह भी हमारा यह पूरा यह लाइन 180 हो जाएगा यह उला लाइन 180 हो जाएगा ठीक है हो गया पूरा लाइन यह पूरा लाइन ठीक है अब देखिए अब इसमें अगर माली जी यहीं से ऐसे निकल गया तो यहीं से ऐसे निकल ग हमारा 90 है तो इसमें बीच से लाइन काटेंगे तो यह हमारा 45 डिग्री हो जाएगा और यह भी हमारा 45 डिग्री हो जाएगा ठीक है अगर यह हमारा पूरा 90 है तो यहां पर लाइन पाड़ेंगे तो 45 डिग्री यह बन गया अगर इसमें भी अगर बीचो बीच लाइन खीच देते हैं, तो यहां तो पूरा यह 90 हो गया, यहां से यहां तक, अगर यहां देंगे तो यह 45 डिग्री हो गया, और यह 45 डिग्री हो गया, ठीक है, I hope कि आप लोग को इतना बात समझ वे गया, यानि कि यहां से पूरा यहां और B से भी पूरा D तक 180 डिग्री बना, ठीक है, बाकि यह जो यहां से यहां तक 90 हो गया, यहां से यहां समझें आगया ठीक है किशना क्चन बनाते हैं जखे यह योड़ा मना लिए हमारा इस्थ हो गया यह हमारा सफ हो गया और यह हमारा हो गया तो बोड़ा है कि एक घोड़ा उतर की दिशा की ओर है उत्तर की दिशा की ओर तो मालीजिए उत्तर की दिशा की ओर मालीजिए यहां पर है ठीक है यहां पर आया हुए ठीक है वह दचिना वर्त में 90 डिग्री घुमता है दचिना वर्त का मतलब कलोक वाइज जब यहां घोड़ा है यहां से उत्तर दिशा में आया तो यहां पर तो यहां को फॉब्स गूमेगा तो कलो कॉइच इसे दिरेक्षिन में घूमे sellers तो मौनीजी यहां आ गिया गाण सब देखल यहां पाहतालिस और यहां पाहतालिस के यह पूरा और नगे भWasता है यह पूरा मिला के 90 होता है ठीक है तो यहां पर आ गया ठीक है यहां पर आ गया 90 अब देखिए यहां तक पहुंच गया 90 डीगरी ठीक है क्योंकि देखिए 90 बन गया 90 अब देखिये बोड़ा है कि इसके विरोधी बिरियंधु मतलब NT ClickWise में 180 गुमा अब देखिए कि NT Closed घुमेगा तो कैसे घुमेगा खुश शोची या अब बोल रहा है कि एन यानि बिरोधी दचिना वर्त मतलब बिरोधी मतलब दचिना वर्त का बिरोध कर रहा है यानि बाया वर्त में जा रहा है बामा वर्त में बामा वर्त का मतलब है एंटी क्लोक वाइज कितना जाएगा एक सवसी देखिए तो फिर से इधर से घुमेगा क्योंकि इधर गया इध सवसी हो गया यानि यह नब्वे और यह वला नब्वे حمद एक इसी ऐए में इसवासी टीड मोशना का देखेँ को यहां तो एसी पर पहुंक से अथा जू़े德 तो बता ही जाकी जाके जाके कहां कहां मिल यहां साउथ मिल गया तो बोल रहा है कि अब वह किस दिशा की ओर है किस दिशा की ओर है तो दचिन दिशा की ओर है किस दिशा की ओर है ठीक है सोरी देखिए अब बोल रहा है कि अब किस दिशा की ओर है माली जी यहां पर रुग गिया अगर नहीं रुगता तो इधर जाता इ यानि इस्ट की ओर चला जाता ठीक है इस्ट दिशा की ओर जाता यानि option number यह हमारा correct हो जाएगा ठीक है चलिए आगला question देखते हैं हमारा आगला question है कि कोई ब्याक्ति यदि कोई ब्याक्ति चार किलोमीटर पच्छिम की ओर जाता है अब एक मिनट दखिए इसका भी हम लोग डाइगराम बना लेते हैं पहले यह वेस्ट यह इस्ट यह साउथ और यह नौर्थ ठीक है बोड़ा कि यदि कोई ब्याक्ति चार किलोमीटर पच्छिम की ओर जाता है तो पच्छिम की ओर किधर होगा अब खुद सूचिए पच्छिम की ओर मानीजी यहां तक आ गया यहा सब्सक्राइगे बाद दाइगर मुड़ता है अब यहां से दाइगर मुड़ेगा ऐसे क्लयकवाइग गुमेगा क्योंकि यहां माली गड़ी का सुई है तो इधर से नीचे घुम यहां घुमा इधर से पालगा और चलता है अब हैं तो यहां से और घुम होगा तुर से तो यहां से यहां आया तो चार किलोमेटर जाना है यहां से चार किलोमेटर जाना है तो दो किलोमेटर और आगे निकल जाएगा यानि इधर आ जाएगा तो पूछ रहा है कि छो किलोमेटर चलता है अब किस दिशा में बढ़ रहा है है माली जी हां रूक गया चो किल मीटर आके अगर नहीं रुकताए यहें अ highly बढ़ता रहता तो किस दिसा में जाता हो तो ही इस्ट कि दिसा में जाता है इस्टेकन भार निप्र जा रहा है तो यही ही इस्थ हमारा क्रेक्टर पन्सर हो जाए है वेस्ट यह साउथ नौर्थ ठीक है अमीत ने सूरज की ऊर पीठ करके चल दिया तो इधर उगते हैं इधर उगते हैं इधर ही ऊना उगते हैं इस्ट में पुरब की और पच्छिम की और फेश सुगा तो बस यही काम करना है कि आपको कि पक्छिम की और चलाना है तो यानि माली जी यहां तक चल गया यानि यहां तक आगिया यहां तो का गया ठीक है कुछ देर बाद वह बाए मुड़ा और बताईए यहां पर पहुंच गया है तो बाए किधर मुड़ेगा तो एंटी को लोकवाई यानि इधर मुड़ेगा ठीक है तो बाए मुड़ा बाए मुड़ा बाए मुड़ गया माली जी इतना चला ठीक है ब यहां मुड़ गया फिर दाय मुड़ाना है तो दाय का मतलब फिर इधर मुड़ेगा क्योंकि दाय का मतलब होता है क्लोक्वाइज का मतलब ऐसे होता है ठीक है तो यहां मुड़ गया ठीक है तो यहां मुड़ गया ठीक है हाँ अब देखिए फिर दाय मुड़ गया फिर बाय बाईयोर मूड़ा अब यहां चल गया तो फिर बाईयोर मूड़ेगा यानि बाईयोर का मतलब नीचे नहीं जाएगा तो दाईयोर हो जाएगा ना बाईयोर मूड़ा ना है तो फिर उपर जाएगा ठीक है उपर जाएगा तो अब किस दिशा में जा रहा है अब खुद साउथ और वेस्ट यानि साउथ या वेस्ट ठीक है यही हमारा राइट अंसर हो जाएगा ठीक है तो चलिए अगला कोशन देखते हैं हमारा ओ देखिए अब हमारा टाइप श्टारट होगा ठीक है और इसमें क्याच्य करना है कि अप प्रारभीक बिंदू से नहीं दिखा रहा था बस पूछ रहे की दिशा में जा रहा है या किस दिशा सामें देख रहा है लेकिन यहां पे प्रारभी कर देख recognition को देखते हैं, जैसे देखिए, पहले diagram बना लीजिए, यहां हो गया west, east, south, north, ठीक है, तो बोला सुमन्त अपने घर से 20 feet सीधा चलता है, सुमन्त अपने घर से 20 feet सीधा, अब सीधा बोला है, तो कहीं भी किसी भी दिसा में आप सीधा ले जा सकते हो, तो मानी जी हमने वेस्ट में ले गिया सीधा सीधा चलता है जो उतर की ओर है यहाँ पर लिखा है उतर की ओर जो उतर की ओर है तो आपको इधर नहीं ले जाना है आपको आपको उतर की ही ओर ले जाना है 200 फीट तो मानी जी यहाँ तक आना है ठीक है यहां तक आना है यह हो गया 200 फीट ठीक है यहां तक माली जी ठीक है 200 फीट हो गया जो उतर क्यों रहे और फिर वह 100 फीट बिपरित दिशा में घुमता है बिपरित दिशा में चलता है माली जी यहां से यहां आया तो इसका बिपरित क्या होगा इधर जाएगा इसका उल्टा ले जाना है यानि यहां से उतर क्यों रहा है तो उतर से अब दच्छिन क्यों जाएगा 100 मीटर तो माली जी यहां पर आ गया 100 मीटर यहां पर आ गया ठीक है साइमीटर फिर आगे वह बाय मूडता है अब यहां पर आ गया यहां से बाय मूड़ेगा तो कहां जाएगा बाय मूड़ेगा तो आपको इधर आएगा क्योंकि यह अगर दाय मूड़ गया तो फिर तो यह कलोकवाईज हो गया अपको एंटी कलोकव थाइए- तो डाई मूलास्थान में प्रब्रशार करने सब्सक्राइब. यहां से जांड कि यहां सब्सक्राइब. ये आंग रहे हैं बीचों बीच तो यह को Cuban पर हो यह कौन और है लुद्र हुर डाइब. नौर्थ वेस्ट यानि option number D correct हो जाएगा ठीक है चलिए अगला question देखते हैं हमारा अगला question है कि एक ब्यक्ति दक्षिन की और 5 km चलता है चलिए पहले diagram बना लेते हैं एक ब्यक्ति दक्षिन की और 5 km चलता है ठीक है तो देखिए यहां से कोई ब्यक्ति चलेगा क्योंकि मूल 5 km गया ठीक है फिर वह दाइं और मूड़ता है अब यहां पहुच गया तो इसका दाइं और क्या होगा clockwise यानि इस साइड में direction में मूड़ेगा तो इधर मूड़ गया अब मूड़ने के बाद 4 km नई sorry फिर दाइं और मूड़ा और 3 km चला यानि 3 km चल गया ठीक है 3 km चला के बाद वह फिर बाइं और मूड़ता है अब यहां आप तो पहुंच गया बाइं और का मतलब नीचे नहीं आएगा क्योंकि इधर आएगा तो फिर क्लोक वाई जाएगा यह उपर जाएगा उपर आ गया और 4 km चलता है यह 4 km चल गया ठीक है अब 4 km चलता है फिर वह सीध यह तो 4 km चल गया चार क्लोक चलता है और फिर वह सीधे 10 km वापस चला जाएगा जाए वापस का मतलब का होता है लोटना तो 4 km यहां से यहां है तो फिर 4 km और यह तो पूरा 5 km है यहां से आएगा सीधा ऐसे तो 5 km और आ गया 4-5-9 हो गया बोला है 10 km तो और एक यहां पर तहीर होगा हमार 15初 10 किलम्यूटर वेपस चला जाता है आंके यह जहां से और दिशा की ओर किस धिसा में है तो यहां से इसे मिला दीजिए इसी दिशा में है यह यहीं परना तो कौंसा भो गया क नौर्थ वेस्ट नौर्थ वेस्ट कहीं है येस हमारा अप्सान नमबर बी करेक्ट हो जाएगा ठीक है तो चलिए अगला कोश्चन देखते हैं पहले डाइगराम बना लीजिए एक सेकेंड थोड़ा डाइगराम इधर साइड बनाते हैं थोड़ा ज्यादा उसमें हो जाए ठीक है देखिए ठीक है इधर इस्ट इधर वेस्ट इधर साउथ इधर नौर्थ ठीक है अब बोल रहा है कि पी पी कोई है जो अपने घर से पच्छिम क्योर चलना सुरू करता है तीक है पच्छिम क्योर मान क्यों जीए यहां से पच्छिम क्योर चलना सुरू करता है यहीं से चलेगा पच्छिम क्योर मान लीजिए उसने पचीस मीटर चला यह बोला है ना कि पचीस मीटर चलने के बाद यानि पचीस मीटर पहरे चल गया यहां तक आ गया वह दाई और मुड़ा तो यहां से दाई और किधर मुड़ेगा इस तरफ मुड़ेगा दाई और मुड़ा और दोस मीटर चला ठीक है 10 मीटर चला फिर वह फिर से दाई और मुड़ा और 15 मीटर चला यानि फिर से दाई और मुड़ा यानि इधर से कहा जाएगा इस तरफ जाएगा फिर वह दाई और मुड़ा और 15 मीटर चला यानि यहां पर चल गया यहां पर यानि 15 यहां पर आ गया ठीक है 15 मीटर चल इसके बाद वह 135 डिगरी पर दाएं मुड़ता है यहां से ध्यान दीजिए दखिए यहां पर है हम लोग ठीक है और दाएं बोल रहा है तो यहां से दाएं तो इधर घुमेंगे दखिए हम आपको बताए थे कि यह जो बीचों बीच यह बनता है यह 45-45 डिगरी का बनता है य करना है कि बोल रहा है कि इसके बाद 135 डिगरी दाएं और मुड़ना है तो दखिए दाएं और कैसे मुड़ेंगे माली जीए यह जो हमारा लाइन है अगर यहां ना होके यहां तक आ जाता तो हम क्या करते कैसे दाएं मुड़ते तो दाएं का मतलब होता है clockwise यहां से कहा जा जाएगा ठीक है तो उपर के और जाएंगे और कितना 135 डिगरी तो देखिए यहां से यहां तक 45 डिगरी यहां से यहां तक 45 डिगरी और यहां से यहां तक 45 डिगरी ठीक है यानि हमारा जो यह कौन बना यह कौन 45 डिगरी यह कौन 45 डिगरी और यह कौन 45 डिगरी ठीक है त इतना हो गया अब देखिए जब यहां दस दस मीटर है तो इसके बराबर यह भी तो लाइन है तो यहां भी तो हमारा दस मीटर होगा ठीक है जब यहां दस मीटर होगा तो यहां भी दस मीटर है और यहां भी दस मीटर मान लिजिए क्योंकि हमें 30 मीटर लाना है ठीक है तो 30 म है कि उसे किस दिशा में जाना चाहिए तो किस दिशा में आ गया देखिए तो किस दिशा में आ गया इधर से साउथ और इधर से वेस्ट यानि साउथ वेस्ट यानि साउथ वेस्ट की एरिया में चला गया अप्सन नमबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा ठीक है चलिए अगला कोशन देखते हैं हमारा अगला कोशन है कि Y जो है X के पूरब में है देखिए पहले डाइगराम बना लेते हैं यहां East यहां West यहां South और यहां North ठीक है बोल रहा है कि Y जो है X के पूरब में है तो मान लीजिए Y जो है X के पूरब में यानि X जो है यहां पर है तो X के पूरब में Y है मान लीजिए यहां पर है Y ठीक है अब बोल रहा है जो देखिए यहां पर एक चीन लगा है जो जेड के उतर में है और जब ही जो का बात आता है वो हमेशा दूसरा वाला के लिए बोलता है यानि X के लिए बोलेगा तो Z जो Z के उतर में है यानि X जो है वो Z के उतर में है तो Z जब यहाँ पर होगा तभी तो इसके उतर में X होगा ठीक है? इसके उतर में क्योंकि जो का मतलब होता है दूसरा वाला के लिए तो दूसरा वाला क्या है? X है तो Z जो है वो X के Sorry, X जो है वो Z के उतर में है, ठीक है? तो ये तो Z के उतर में हो गया ठीक है? अब पुछ रहा है कि यदि P जो है वो Z के दक्षिन में है यानि P कोई एक अस्थान होगा यहाँ पर मान लिजिए जो Z के दक्षिन में है इसके दक्षिन में ये P हो गया तो पुछ रहा है तो Y की किस दिशा में P है? तो Y से P को मिला ये पहले यहाँ से मिला दिए ऐसे मिला दिए, ठीक है? मान लिजिए यहाँ तक South Air तो अगर और आगे तक लेग जाएंगे तो कहां तक जाएगा? देख लिजिए आप खुद देख लिजिए और इसको आगे तक लेग जाएंगे तो कहां जाएगा? यानि अगर और आगे तक लेग जाएंगे तो इधर से आगिया South और इधर से आगिया वेस्ट यानि हमारा साउथ वेस्ट की एरिया में आ गया ठीक है तो दिखें कहीं साउथ वेस्ट लिखा है नहीं लिखा है यानि इस तरह से इस कोशन का राइट आंसरों का अप्सन नमबर डी यानि नौन ओफ दीज घबराने की जूरत नहीं कभी कभी नौन ओफ दीज भी मष्ण आता है ठीक है चलिहें आगना कोशन देखते हैं हमारा आगना कोशन है कि एक व्यखती दक्षीन की ओर पाँच कि-लो मेटर जाता है पहरे डाइगराम बनाते हैं ये east ये west ये south और ये north ठीक है एक ब्यक्ति दक्षिन की और 5 km जाता है तो माली जी यहां से चलेगा यहां से तो माली जी यहां तक जाके 5 km पूरा हो जाता है ठीक है फिर वह दाईयों और मुड़ता है माली जी अब south पहुँच गया तो दाईयों और किधर मुड़ेगा तो clockwise मुड़ेगा ये east side मुड़ेगा तो इधर मुड़ गया और मुड़ने के बाद 3 km चलता है इधर से ऐसे मुड़ दिये और 3 km चल दिये ठीक है 3 km चल गया अब बोल रहा है चलने के बाद वह फिर बाईयों और मुड़ता है माली जी यहां पर है अब बाईयों का मुड़ क्या है अब clockwise नहीं गया नीचे नहीं आएगा clockwise अब सीधा उपर जाएगा क्योंकि यहां पूछ रहा है बाईयों का मतलब anti clockwise तो इधर जाएगा ऐसे इधर कर लिए ठीक है और बाईयों मुड़ता है तो बाईयों मुड़ा दिये यहां तक गया कितना किलोमेटर पांच किलोमेटर चलता है तो यहां लिख दिये पांच किलोमेटर ठीक तो अर्रम्भी यानि जहां से स्टार्ट किया था चलना वहां से किस दिशा में है तो इसको मिला दीजिए किस दिशा में है दखिए साउथ और वेस्ट इधर से साउथ इधर से वेस्ट यानि साउथ वेस्ट की एरिया में है यानि अप्सार नमबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा ठीक है आई होप कि आपको लोग को यह समझ में आया होगा तो यह हमारा पार्ट वन था, इसके बाद हम लोग अगले पार्ट टूब में टाइप नमबर किक बारे में डिस्काऊस करेंगे और एक एडिस्नल टाइप होता है जो टाइप नमबर 4 है उसके बारे मेंORA भी बात करेंगे ठीक है तो तब तक के लिए हस्ते रही मुस्कुदा रही और अच्छे से पढ़ाई करते रही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जय हिंद्ट